हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू MS Maths, so Mathematics 3D BSc 1st Year में हम बात करने वाले हैं, आज जो कॉनिकोइड है उस पर, कॉनिकोइड का एक इंपोटेंट टॉपिक हम आज यहां पर पढ़ने वाले हैं, अजो कोईड करेंगे, तो अंति तक हमारे साथ में बने रही हैं, और हमारे चनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और कमेंट में आपके जो कॉस्चन से हैं, आप पूछ सकते हैं, यहां पर इसकी एक्विशन से, क्योंकि आपको अगर एक्विशन पता होती है, तो आप किसी भी डेरिविशन को कर सकते हैं, तो हम definition की बात करते हैं, तो definition है, a surface generated by a tangent line of the conicoid, which is parallel to given fixed line that is called the enveloping cylinder, एक tangent line है, conicoid की, और वो parallel है, एक fixed line की, given कोई भी fixed line है, उसके parallel है, and उससे जो surface generate हो रहा है, उस surface को हम यहापे क्या कह रहा है, enveloping cylinder कह रहा है, इसको हमने आप एक बहुत ही simple definition में लिखा, बट हम इसका meaning समझते है, इसका meaning क्या है, जैसे मैं roughly अगर बात करता हूँ, तो यह एक conicoid है, और हम बात करता है, इसके लिए एक tangent line हो जाएगी, जिसको हमने इस type से represent क्या है, यह हो जायागी, इसके tangent line, अब यह जो tangent line है, इस tangent line यह किसके parallel है, इसके पास में given क्या है, हमारे पास में एक tangent line और है यह क्या है, इसके parallel है, अब इसके parallel है, तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, आपको यह हम को क्या करना पड़ेगा, इसके parallel है, अब parallel है तो हमको क्या करना पड़ेगा, इसके equation find करनी है, और यहाँ से जब इसका locust लेंगे, इसके parallel है, फिर आप देखेंगे, एक tangent line इसके ल जिन्टर कहलाता इस खौन इक वेड़ु कि लिए तो आप इस चीज को ऐसे समझ सकते हैं कि कि यह सरंवेश बनता है। जो लो कस बनता है तो इसको मिलाते हैं ऐस लोकस मिलाते हैं. cylinder की form गोर्ता, अब हम इसके equation की बात कर लेता है, तो ये हो जरिएगा आपका enveloping ये क्या हो जरिएगा, enveloping cylinder, OK, enveloping cylinder की हम याप बात करते हैं, और ये क्या हो ज़रिएगा उसके लिए, conicoid. अब हम देखते हैं यहापे equation of envelope, envelope की equation, जो cylinder है, enveloping count की equation क्या हो जाएगा तो हम यहाँ पर topic स्टार्ट कर रहे है equation of enveloping cylinder तो आप देखें यहाँ पर to find the equation of enveloping cylinder हमको equation conicoid की पता होने चे तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ conicoid की equation को लिख रहा हूँ तो conicoid की equation क्या है जनरल फॉर्म में ax square by square plus c z square is equal to 1 this is our equation number 1 अब मैं जो parallel given fixed line है इसकी मैं equation की बात करता हूँ तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ equation of जो की origin से पास हो रहे है ऐसा हम लैट कर रहे है equation of a line equation of a fixed line हम एक fixed line की equation की बात कर रहे है equation of a fixed line तो वो हम यहाँ पर ऐसा लैट कर रहे है given line है ओके वो given line क्या है x upon l is equal to y upon m is equal to z upon n यह हमको एक line given है इसको हम equation number 2 कह रहे है अब इस line के parallel आपको एक line find करनी है ना तो आप क्या करेंगे यहाँ से तो आप देखें यहाँ पर क्या करना है कि let a point alpha beta gamma lies on the tangent line अब आपको tangent line की equation है उस tangent line basically है तो equation ही ना तो alpha beta gamma पे हम उस line की value find कर रहे है तो मैं यहाँ पर लिक रहा हूँ let a point alpha beta and gamma lies on a tangent of conicoid अब वो conicoid के tangent पे lies कर रहा है it means the equation of that line उस line की equation क्या होगी line की equation तो आप सभी को पता है ना कि point से पास होने वाले line की equation x minus alpha upon l is equal to y minus beta upon m is equal to z minus gamma upon n is equal to r हो जाएगा हमने यहाँ पर let कर लिया r हमने कोई term let कर लिया अब क्या करना है अगर मैं कहूं कि यह alpha beta gamma point यहाँ पर है और इससे यह line पास हो रही है अब इससे मैं r distance ऐसे ले लेता हूँ यह वाली जो है r distance मैं ले लेता हूँ इस r distance पे उस point को हमको find करना है तो यह जो point होगा वो point कम coordinate यहाँ से find करेंगे यह point हम यहाँ पे बात कर रहे है इस point के लिए यह point कहाँ पे होगा इस line पे होगा ना यह वाली जो line है अब यह line क्या कर रही है इस conicoid को intersect कर रही है and then this line touch to the conicoid, touch to the conicoid, conicoid वो touch करती है, तो क्या करेगा, यह point इस conicoid को satisfy करेगा, बस हमारी envelope के equation आजाए, कि संक जो enveloping slander है उसके लिए, तो हम आज इसके coordinate find करते हैं, तो मैं यहापे लिखता हूँ, a point lies on the line, इस line पे क्या कर रहा है, lies on the line at our distance, our distance means, यहापे हम जो distance ले रहे हैं, वो r ले रहे हैं, तो इसके coordinate क्या हो जाएंगे, a point, यहापे मैं लेक लेता हूँ, coordinate of a point, तो coordinate of a point lies on this r distance, तो r distance पे वो क्या कर रहा है, तो इसके coordinate हो जाएंगे, x is equal to lr plus alpha, y is equal to mr plus beta, and z is equal to nr plus gamma, आप यहाँ से find करें, इस l को उधर बेजें, transfer करें, इस r को इसके नीचे लाएं, ok, r को यहाँ पे लाएंगे, आप तो क्या हो जाएगा, आपके पास equation आजाएगे, sorry, यह जो coordinate से वो आजाएंगे, अब यह coordinate क्या कर रहे है, satisfy कर रहे है किसको, conicoid को, so that, यह कहाँ पे है, line पे है, line टच कर रहे है, conicoid को, it means indirectly है, किसको satisfy कर रहे है, conicoid को, so that, it satisfies, it satisfies, the equation of, conicoid, जो conicoid की equation है, उसको क्या कर रहे हैं, satisfy कर रहे है, ax square, plus by square, c, z square, is equal to one, तो यह हो जायागा, a, l, r, plus alpha, hall square, plus b, mr, plus, beta, hall square, plus c, n, r, plus, gamma, hall square, gamma, hall square, is equal to हो जायागा, one, जब आब इसको solve करेंगे, तो quadratic equation आएगी, इस फ़र्म में, r square, a, l square, plus b, m square, plus c, n square, plus आयागा, 2 r, a, alpha, l, b, beta, m, c, gamma, n, और आपके पास में, constant time आयागा, a, alpha square, b, beta square, c, gamma square, minus one is equal to zero, यह आगे, आपके पास में, quadratic equation की form में, अब इसके दो roots होंगे, तो यह quadratic equation की form आगे, अब आपको क्या करना है, condition of, tendency यहाँ से apply करनी है, अब tendency अपलाई करने का मतलब क्या हो गया, कि यह जो line conicoid को touch कर रही है, ओके, यह line conicoid को क्या कर रही है, touch कर रही है, तो अगर मैं intersect की बात करता हूँ, तो यह क्या कर रही है, दो point पे intersect करेगी, यानि कि इस equation के दो root जो होँगे, वो उसके coordinate होँगे, ओके, वो ही तो उसके distances होगी, यहाँ से उसकी distance होगी, बट यह क्या कर रही है, इसको touch कर रही है, touch करने का means क्या हो गया, कि यह point इस point की और, lights कर रहा है, sorry, यह point इस point की और क्या कर रहा है, extend हो रहा है, extend to this point, अब यह point उस point पर की और जा रहा है, means दोनो point का होँगे, एक ही जगह पर होँगे, intersection की दोनो point, अगर एक ही जगह पर होजाता है, तो यह line क्या बन जाएगी, इसके लिए tangent line होगी, तो एक ही जगह पर होने का means क्या हो जाएगा, इसके दोनो root क्या होने चाहे है, it means the root of this equation should be equal, और root equal करने के लिए जो condition होती है, वो b square minus 4ac is equal to 0 होती है, it means b square is equal to 4ac, अब आप क्या करें यहां से, यह इसको आप इस form से, आप देख सकते हैं आप, ax square plus bx plus bx plus c is equal to 0 से compare करें, यह quadratic equation है, इससे आप compare करेंगे, तो आपके पास मैंसर आजाएगा, b यहां पर कौन है, 2, r को छोड़ के बाकी पूरा, इसका r का coefficient लेना है, it means यह क्या हो जाएगा, 4al alpha bm bm beta cn gamma hall square is equal to 4a की बात करता है, तो वो क्या हो जाएगा, al square plus bm square plus cn square hall square, sorry hall square नहीं आएगा, आगे c multiply होगा, तो c कौन है, al square bbeta square c gamma square minus 1, अब जब आप इसको solution करेंगे, या फिर इसको इसी टाइप से form में रखना है, solution नहीं करना है, क्योंकि हमको equation find करने हैं, तो हम क्या करेंगे, इसका locus यहाँ पर put कर देंगे, तो अब LMN तो हमको पता होंगे न, इसलिए हम इसका solution नहीं करें, बाकर जब हमको LNM पता नहीं होते, क्योंकि LNM की value क्या है यहाँ से, अगर आप देखते हैं, तो आपको LNM की value भी मिल जाती है, तो हम क्या करेंगे, इसका alpha, beta, gamma का locus ले ले लेंगे, और स्वरी, beta के जगे पर क्या put करना है, B, M, Y, प्लस यह हो जायागा, C, N, स्वरी, N, C, N, gamma के जगे पर Z पुट हो जायागा, तो ही हो जायागा, होल स्क्वेर, यहाँ पर क्या हो जायागा वापस, A, L, SQUARE, B, M, SQUARE, PLUS C, N, SQUARE, as it is होगा, अब बट यहाँ पर, A, alpha के जगे आ जायागा, X, SQUARE, B, Y, SQUARE, C, Z, SQUARE, माइनस वन हो जायागा, यह आगे आपके पास में, कॉनिकोईड के लिए, equation of, enveloping, cylinder, for, कॉनिकोईड, कॉनिकोईड के लिए, general कॉनिकोईड की equation आ गई, in case, in case, अगर मैं यहाँ पर, ellipsoid के लिए बात करता हूँ, तो मैं यहाँ पर, special case apply कर रहा हूँ, special case क्या हो जाएगा, अगर मैं यहाँ पर, special case की बात करता हूँ, for, ellipsoid, अब ellipsoid की equation क्या होती है, पता है, आपको क्या करना है, I की जगह पर, 1 upon A square foot करना है, B की जगह पर, 1 upon B square foot करना है, C की जगह पर क्या put करना है, 1 upon C square foot करना है, आपको क्या करना है, equation की मैं बात करता हूँ, तो यहाँ पर, हम लिख लेते हैं, इसकी equation, तो यह हो जाएगा, equation of, ellipsoid, equation of ellipsoid that is 1 upon a square plus 1 upon b square plus 1 upon okay sorry x भी तो आएगा ना इनके साथ में आपको सिर्फ एक ही जगाप यह put करना है तो यह हो जाएगा x square upon a square plus y square upon b square z square upon c square is equal to 1 आप देख सकता है जो conicoid है उसकी equation क्या है ax square यह देखे हैं ax square plus by square plus c square है यहाँ पे तो हम क्या कर रहे हैं इसमें only एक ही जगापे 1 upon a square b की जगापे 1 upon b square और c की जगापे हम 1 upon c square put कर रहे हैं तो आपको क्या करना है यहाँ पे भी क्या करा इसी equation में यह equation number one हो जाएगी sorry हमने one two पर दे दिया है तो यह हो जाएगा equation number 3 is equation number 3 में आपको एक ही जगह पे जो सारी टम से इनको क्या करना है replace करना है अगर मैं बात करता हूं equation of enveloping cylinder for ellipsoid अगर मैं ellipsoid के लिए इसकी बात करता हूं तो वो क्या हो जाएगा आप इसी equation को जहां से देखें a lx है तो a lx की जगह क्या हो जाएगा nz upon c squared इसका क्या हो जाएगा holly square similarly इधर क्या हो जाएगा x squared upon a squared ओके आप देक सकते हैं याँ पर जैसे x-square है यहां पर यहां पर क्या है अन्म लीडियितु A square, plus क्या हो जाएगा, M square upon B square, plus क्या हो जाएगा, N square upon C square, minus जो constant वाले term है, AX square plus BY square plus CZ square minus 1, it means यह क्या हो जाएगा, X square upon A square, plus Y square upon B square, plus Z square upon C square, minus क्या हो जाएगा, यह minus 1 हो जाएगा, तो यह आगी आपके पास में equation of enveloping cylinder for ellipsoid, this is our equation number 4, I hope आप तक यहां तक पूरा का पूरा जो derivation है, वो समझ में आया होगा, so thanks for watching this video, keep watching MS Maths and subscribe the channel MS Maths for B.C. course of Mathematics and Physics.